स्वागत है आपका इस प्लेलिस्ट में। हम साइंस के चैप्टर नंबर टू को कंप्लीट डिटेल में डिस्कस कर रहे हैं। एनसीईआरटी क्वेश्चंस के लिए अलग प्लेलिस्ट है, एक्टिविटीज़ की एक्सप्लेनेशन और सैम्पल पेपर्स के लिए भी अलग प्लेलिस्ट है। तो पिछली वीडियो में हमने जहां तक कवर कर लिया था, अब उसके आगे कंटिन्यू करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how can we separate out all the gases present in air. तो क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है कि एयर के अंदर जो इतनी सारी गैसेस प्रेजेंट होती हैं, जैसे एयर के अंदर ऑक्सीजन गैस होती है, नाइट्रोजन गैस होती है, कार्बन डाइऑक्साइड होती है, अर्गन गैस होती है और काफ़ी सारी और गैसेस भी प्रेजेंट होती हैं स्मॉल क्वांटिटी में। तो एयर के अंदर जो इतनी सारी गैसेस प्रेजेंट हैं, उन सारी गैसेस को एयर में से कैसे अलग किया जा सकता है, ये हमसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। चलो आंसर पे आते हैं। Air is a homogeneous mixture and can be separated into its components by fractional distillation. जो एयर है ना, वो काफी सारी गैसेस का होमोजीनियस मिक्सचर है। होमोजीनियस मिक्सचर वो होते हैं जिनके अंदर हर तरह के पार्टिकल्स की कॉम्पोजिशन सेम होती है, मतलब पार्टिकल्स हर जगह पर सेम परसेंटेज में प्रेजेंट होते हैं। अब जो एयर है उसे होमोजीनियस मिक्सचर इसलिए बोला जाता है क्योंकि देखो, आप किसी भी कंट्री में चले जाओ, वहां के एयर के अंदर हमेशा आपको 21% ऑक्सीजन मिलेगी, 78% नाइट्रोजन मिलेगी और बाकी सारी गैसेस भी किस परसेंटेज के अंदर हैं वो फिक्स्ड होता है। तो एयर होमोजीनियस मिक्सचर है काफी सारी गैसेस का, और एयर में से अगर आपने सारी गैसेस को अलग करना है तो उसके लिए हमें फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन की प्रोसेस को फॉलो करना पड़ेगा। The following flow diagram shows the steps of the process. अभी जो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन की जो प्रोसेस है ना, इसके अंदर कौन-कौन से स्टेप्स आएंगे, ये जो नीचे वाला फ्लो डायग्राम है उससे हम समझ सकते हैं। ये वाला जो फ्लो डायग्राम है इसके थ्रू हम समझ सकते हैं कि एयर में से अलग-अलग गैसेस को सेपरेट आउट करने के लिए हमें कौन-कौन से स्टेप्स को फॉलो करना पड़ेगा। स्टेप नंबर वन तो यह है कि हमें एयर को ना लिक्विफाई करना पड़ेगा। एयर जो कि गैसियस फॉर्म के अंदर है उसे लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो एयर को लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए पहले तो हमें एयर को कॉम्प्रेस करना पड़ेगा और एयर को कॉम्प्रेस करने के लिए हमें प्रेशर को इंक्रीज करना पड़ेगा। उसके बाद फिर एयर को कूल करना है, ठंडा करना है, उसके लिए हमें टेम्परेचर को डिक्रीज करना पड़ेगा।
अगर हम इन दोनों स्टेप्स को फॉलो करते हैं ना, पहले एयर को कॉम्प्रेस कर दें बाय इंक्रीजिंग प्रेशर और उसके बाद फिर एयर को ठंडा करें, कूल करें बाय डिक्रीजिंग टेम्परेचर। इन दोनों प्रोसेसेस को फॉलो करने से एयर लिक्विफाई हो जाएगी, मतलब लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी, कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ के, क्योंकि जो कार्बन डाइऑक्साइड जो है ना वो डायरेक्टली गैसियस फॉर्म से सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है। तो कार्बन डाइऑक्साइड तो सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी, बाकी जितने भी गैसेज हैं, ऑक्सीजन, अर्गन, नाइट्रोजन, बाकी जितने भी गैसेज हैं वो सारे लिक्विफाई हो जाएंगे, लिक्विड मिक्सचर बन जाएगा। फिर उस लिक्विड मिक्सचर में से अलग-अलग गैसेस को अलग करने के लिए, सेपरेट करने के लिए हम फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन की प्रोसेस को फॉलो करेंगे। लिक्विड एयर में से सारी गैसेस को अलग-अलग करने के लिए हमें फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करना होगा। तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन तो हमने डिटेल में डिस्कस किया हुआ है, उस प्रोसेस को फॉलो करके आप सारी गैसेस को एयर में से अलग कर सकते हो। तो ये हमने कुछ गैसेस का बॉइलिंग पॉइंट लिखा हुआ है, जैसे ऑक्सीजन का बॉइलिंग पॉइंट होता है माइनस वन एटी थ्री, अर्गन का माइनस वन एटी सिक्स, नाइट्रोजन का माइनस वन नाइन्टी सिक्स, और ये percentage air by volume. Oxygen gas जो है वो अप्रॉक्सीमेटली 20.9% प्रेजेंट होती है एटमॉस्फेयर के अंदर। नाइट्रोजन गैस सबसे ज़्यादा होती है 78.1%, अर्गन गैस 0.9% प्रेजेंट होती है। तो इस तरह से एयर के अंदर जो मेन तीन प्रोमिनेंट गैसेज है ना, उन्हें आप एयर में से अलग कर सकते हो। एक और फ्लो डायग्राम है, आप ये वाला डायग्राम भी बना सकते हो अगर क्वेश्चन आपके एग्जाम के अंदर आता है कि एयर के अलग-अलग कंपोनेंट्स को कैसे हम सेपरेट आउट करेंगे, मतलब एयर में से अलग-अलग गैसेस को कैसे सेपरेट आउट किया जाएगा। चलो पहले इस फ्लो डायग्राम को देखते हैं। सबसे पहले तो ना एयर को ना फिल्टर करेंगे, तो एयर के अंदर जो डस्ट पार्टिकल्स प्रेजेंट है, पहले तो फिल्टर करने से वो सारे डस्ट पार्टिकल्स और इंप्योरिटीज रिमूव हो जाएंगी। उसके बाद जो फिल्टर्ड एयर है उसे कॉम्प्रेस किया जाएगा। कंप्रेसर होता है ना, वो एयर को कॉम्प्रेस करेगा, मतलब प्रेशर को इंक्रीज कर देगा। कंप्रेसर के बाद एयर को पास करना है कंडेंसर में से। कंडेंसर का काम होता है ठंडा करना, मतलब टेम्परेचर को डिक्रीज करना। कंप्रेसर और कंडेंसर इन दोनों में से पास होने के बाद जो एयर है ना वो लिक्विफाई हो जाएगी, मतलब लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगी। अब सारी गैसेस लिक्विफाई हो जाती हैं except carbon dioxide. Carbon dioxide liquid form में नहीं आती, वो डायरेक्टली सॉलिड फॉर्म में आ जाती है। तो अगले स्टेप में जो सेपरेटर है ना, ये कार्बन डाइऑक्साइड के जो सॉलिड पीसेस बनेंगे उन्हें लिक्विड में से अलग कर देगा। तो यहां तक पहुंचने के बाद ना, अब हमने, हमारे पास अब एयर लिक्विफाई हो गई है, लिक्विड फॉर्म में आ गई है और उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड अलग हो चुकी है।
फिर अब जो हमारे पास लिक्विड मिक्सचर है उसकी फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करेंगे और फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करने की वजह से हमारे पास सारी गैसेस अलग-अलग आ जाएंगी। दोबारा से देखते हैं। सबसे पहले तो एयर को फिल्टर करेंगे ताकि एयर में जितने भी डस्ट पार्टिकल्स और बाकी इंप्योरिटीज हैं वो रिमूव हो जाएं। उसके बाद एयर को कंप्रेस किया जाएगा। कंप्रेसर में से जब एयर को पास करेंगे तो वो प्रेशर को इंक्रीज कर देता है। ऐसा करने से गैसेस बहुत ज़्यादा कंप्रेस हो जाती हैं। कंप्रेसर के बाद एयर को हम पास करेंगे कंडेंसर में से। कंडेंसर टेम्परेचर को डिक्रीज करता है, ठंडा करता है, जिसकी वजह से गैसेस लिक्विफाई हो जाती हैं। इन दोनों का कंबाइंड इफेक्ट ये होगा कि अब जो एयर है ना वो लिक्विफाई हो गया, लिक्विड में कन्वर्ट हो गया है। बाकी सारी गैसेस लिक्विड में कन्वर्ट हो जाती हैं, सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड ही ऐसी गैस है जो गैस से सीधा सॉलिड में कन्वर्ट होती है। तो कार्बन डाइऑक्साइड जो सॉलिड में कन्वर्ट हो गई है, अगले स्टेप में जो सेपरेटर है वो सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को अलग कर देगा। बाकी का जो लिक्विड मिक्सचर है उसकी हम करेंगे फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। सेपरेटर ने सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को अलग कर दिया, तो बाकी का जो लिक्विड मिक्सचर है ना उसकी हम करेंगे फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करते ही हमारे पास सारी गैसेस अलग-अलग आ जाएंगी, लिक्विड फॉर्म के अंदर होंगी और अलग-अलग कंटेनर के अंदर आ जाएंगी। अब इस प्रोसेस को एक्सप्लेन आप ऐसे करोगे, अपने आंसर में आप ऐसे लिखोगे, filtered air is compressed by increasing pressure. Air को फिल्टर करने के बाद उसे कॉम्प्रेस किया जाएगा। कॉम्प्रेस करने के लिए प्रेशर को इंक्रीज करना पड़ता है। And then cooled by decreasing temperature. उसके बाद कंडेंसर क्या करेगा, ठंडा कर देगा एयर को टेम्परेचर को डिक्रीज करके। This converts carbon dioxide into dry ice and remaining gases in liquid form. ये वाले जो दो स्टेप्स है ना, इनको करने की वजह से होगा ये, जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है वो तो डायरेक्टली सॉलिड में कन्वर्ट हो जाएगी, और सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को ना ड्राई आइस बोलते हैं क्योंकि दिखने में वो एकदम आइस जैसी होती है। और ड्राई वर्ड ये इसलिए लगाते हैं क्योंकि जो कार्बन डाइऑक्साइड है ना वो लिक्विड में कन्वर्ट नहीं होती, डायरेक्टली सॉलिड में कन्वर्ट होती है या सॉलिड से डायरेक्टली गैस में कन्वर्ट होती है। सब्लिमेशन होता है उसके अंदर, क्योंकि वो लिक्विड स्टेट में नहीं जाती इसलिए ड्राई बोलते हैं। और आइस इसलिए बोलते हैं क्योंकि जैसे आइस के क्यूब्स होते हैं ना, जो सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड के पीसेस हैं वो दिखने में एग्जैक्टली वैसे ही होते हैं। तो इन दोनों स्टेप्स की वजह से कार्बन डाइऑक्साइड तो डायरेक्टली सॉलिड पार्टिकल्स में कन्वर्ट हो गई है और बाकी की जितनी भी रिमेनिंग गैसेज है ना वो सारी अब लिक्विड फॉर्म के अंदर आ गई है। अब अगले दो स्टेप जो है ना, सेपरेटर पहले ये सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड के पार्टिकल्स को अलग कर देगा, फिर फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से हम सारी गैसेस को अलग-अलग कर लेंगे।
तो नेक्स्ट पॉइंट में आप लिखोगे solid carbon dioxide called dry ice is separated from liquid air. जो सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड है जिसे ड्राई आइस बोलते हैं, वो तो लिक्विड एयर में से डायरेक्टली ही सेपरेट हो जाती है क्योंकि वो गैस से डायरेक्टली सॉलिड में कन्वर्ट हुई थी। Then by the process of fractional distillation remaining gases are separated from liquid air. तो कार्बन डाइऑक्साइड के पीसेस को अलग करने के बाद जो बाकी का रिमेनिंग लिक्विड है ना, उसकी हम करते हैं फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, जिसकी वजह से सारी की सारी गैसेस सेपरेट आउट हो जाती हैं, लिक्विड फॉर्म के अंदर आ जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, arrange the gases present in air in increasing order of their boiling points. Air के अंदर जो गैसेस प्रेजेंट है ना, हमने उन्हें अरेंज करना है increasing order of boiling point के हिसाब से। मतलब सबसे पहले वो आएगा जिसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे कम है, उसके बाद उससे ज़्यादा, फिर सबसे ज़्यादा। तो बॉइलिंग पॉइंट के हिसाब से देखा जाए ना, तो सबसे पहले आएगी नाइट्रोजन। नाइट्रोजन गैस का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो सबसे कम होता है, minus one ninety six degree Celsius. उसके बाद अर्गन गैस है, उसका बॉइलिंग पॉइंट होता है minus one eighty six degree Celsius. और सबसे लास्ट में आएगी ऑक्सीजन गैस, इसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा होता है minus one eighty three degree Celsius. तो बॉइलिंग पॉइंट को अगर सेल्सियस में रखें तब तो ये वाली वैल्यूज आएंगी minus one ninety six, minus one eighty six और माइनस वन एट्टी थ्री। और अगर केल्विन के अंदर लिखें तो ये बनेगा 77 डिग्री केल्विन, अर्गन का होता है 87 और ऑक्सीजन का होता है 90। तो नाइट्रोजन का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो सबसे कम है, अर्गन का उससे ज़्यादा है और ऑक्सीजन गैस का सबसे ज़्यादा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which gas forms the liquid first when air is cooled. अब क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है कि जब एयर को ठंडा करते हैं ना, जब एयर को कूल करना स्टार्ट करते हैं तो एयर में तो बहुत सारी गैसेस प्रेजेंट है, तो कौन सी ऐसी गैस है जो सबसे पहले लिक्विड में कन्वर्ट हो जाती है? जब एयर को ठंडा करना स्टार्ट करते हैं तो सारी की सारी गैसेस लिक्विड में कन्वर्ट होती हैं, लेकिन क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है कि वो कौन सी गैस है जो सबसे पहले लिक्विड में कन्वर्ट होती है। तो उसका आंसर है oxygen. When air is cooled, oxygen is the first to get converted into liquid. जब एयर को ठंडा करना स्टार्ट करते हैं ना, टेम्परेचर डिक्रीज करके, तो सारी गैसेस लिक्विफाई होती हैं, लेकिन सबसे पहले ऑक्सीजन गैस है जो कि लिक्विड फॉर्म के अंदर आती है, because it has the highest boiling point. और उसका रीजन ये है कि ऑक्सीजन गैस का जो बॉइलिंग पॉइंट है ना, वो बाकी गैसेस से कंपेयर करें तो सबसे ज्यादा है।
अब बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होने की वजह से अगर आप गर्म करना स्टार्ट करोगे ना, लिक्विड फॉर्म के अंदर अगर गैसेस हैं, आप उन्हें गर्म करना स्टार्ट करोगे तो ऑक्सीजन गैस सबसे ज़्यादा बाद में गैसियस फॉर्म के अंदर आएगी। और अगर ठंडा करना स्टार्ट करेंगे तो ऑक्सीजन गैस सबसे पहले लिक्विड फॉर्म के अंदर आएगी। दोनों क्वेश्चंस का आंसर ना ऑक्सीजन गैस ही है। अगर सारे गैसेस लिक्विड फॉर्म के अंदर हैं और आप गर्म करना स्टार्ट करते हो तो क्योंकि ऑक्सीजन का बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा है तो ऑक्सीजन सबसे लास्ट में गैसियस फॉर्म में कन्वर्ट होगी। और अगर आपके पास एयर है, गैसियस फॉर्म के अंदर है, आप उसे ठंडा कर रहे हो तो ऑक्सीजन सबसे पहले लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट होगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is dry ice, why it is called dry ice. Question में पहले तो ये पूछ रहे हैं कि ड्राई आइस क्या होता है, और क्वेश्चन के बी पार्ट में पूछ रहे हैं कि जो भी ड्राई आइस होता है उसे ये क्यों ड्राई आइस क्यों बोला जाता है। चलो आंसर पे आते हैं। Solid carbon dioxide is called dry ice. Solid form के अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस होती है ना, उसको ही ड्राई आइस बोलते हैं। It is called so because it looks like ice. अब इसे ड्राई आइस इसलिए बोलते हैं क्योंकि दिखने के अंदर ये आइस क्यूब्स जैसी ही होती है। And it does not melt into liquid on heating. ये आगे ड्राई वर्ड इसलिए लगाते हैं क्योंकि देखो जो आइस होती है ना, जो एक्चुअल आइस है, उससे अगर आप हीट करोगे तो वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगी। लेकिन ये जो सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड के पीसेस होते हैं ना, जो दिखने के अंदर एकदम आइस जैसे ही नजर आते हैं, इनको अगर आप हीट करोगे तो वो लिक्विड में कन्वर्ट नहीं होंगे, वो डायरेक्टली गैसियस फॉर्म के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं। सब्लिमेशन होती है इसके अंदर, सॉलिड से डायरेक्टली गैस में कन्वर्ट होती है। और अगर ठंडा करेंगे तो गैस से डायरेक्टली सॉलिड के अंदर आती है, क्योंकि लिक्विड फॉर्म के अंदर ये जाती नहीं है, इसलिए ड्राई आइस बोलते हैं इसे। दिखने में आइस जैसी होती है इसलिए आइस वर्ड यूज किया है, और क्योंकि लिक्विड फॉर्म के अंदर ये आती ही नहीं है इसलिए ड्राई वर्ड यूज किया हुआ है। Solid carbon dioxide is called dry ice. It is called so because it looks like ice and it does not melt into liquid on heating. Heat करने पे लिक्विड के अंदर कन्वर्ट नहीं होती है। On heating it changes from solid state into a gas. अगर आप हीट करोगे ना तो सॉलिड स्टेट से डायरेक्टली गैसियस स्टेट के अंदर कन्वर्ट हो जाएगी, मतलब सब्लिमेशन होता है इसके अंदर भी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, how can we obtain pure copper sulphate from an impure sample. तो क्वेश्चन में यह पूछा जा रहा है कि अगर हमें कॉपर सल्फेट का इम्प्योर सैंपल दे दिया जाए तो उसमें से हम प्योर कॉपर सल्फेट को कैसे अलग करेंगे। देखो, किसी भी सब्सटेंस का या कॉपर सल्फेट का अगर आपको इम्प्योर सैंपल दे रखा है ना, तो उसमें से प्योर कॉपर सल्फेट हम अलग कर सकते हैं by the process of crystallization. तो pure copper sulphate can be obtained from the impure sample by the process of crystallization. Crystallization की प्रोसेस को यूज करके हम इम्प्योर सैंपल में से प्योर कॉपर सल्फेट को अलग कर सकते हैं। अब क्रिस्टलाइजेशन की प्रोसेस को किस तरह से कैरी आउट किया जाता है उसे डिस्कस करते हैं। Step number one, take five gram impure sample of copper sulphate in a china dish. देखो, सबसे पहले तो ना आपने चाइना डिश के अंदर, प्लेट के अंदर फाइव ग्राम मतलब स्मॉल क्वांटिटी के अंदर ना इम्प्योर सैंपल ले लिया कॉपर सल्फेट का। नेक्स्ट स्टेप पे आते हैं, dissolve it in minimum amount of water. फिर वो जो सैंपल आपने लिया है ना, उसके अंदर आपने बस थोड़ा सा ही पानी डालना है, बहुत सारा पानी नहीं डाल देना। मिनिमम जितना हो सके सिर्फ उतना ही पानी डालना है ताकि आपने जितना सैंपल लिया है ना वो पूरी तरह से डिसॉल्व हो जाए। आपने ना तो बहुत ज़्यादा ही कम पानी लेना है ना बहुत ज़्यादा पानी लेना है, आपने सिर्फ उतना पानी लेना है जिसके अंदर ये जो आपने फाइव ग्राम सैंपल लिया हुआ है ना ये पूरी तरह से डिसॉल्व हो जाए। नेक्स्ट स्टेप पे आते हैं, filter out the insoluble impurities with the help of a filter paper. देखो, फर्स्ट टू स्टेप्स के अंदर पहले तो हमने थोड़ा सा इम्प्योर सैंपल ले लिया था कॉपर सल्फेट का, फिर उसे पानी के अंदर मिक्स करके ना हमने सॉल्यूशन बना लिया। अब सॉल्यूशन में ना दो तरह की इम्प्योरिटीज होती हैं, एक तो होगी इनसॉल्यूबल इम्प्योरिटीज और दूसरी होंगी सॉल्यूबल इम्प्योरिटीज। इनसॉल्यूबल इम्प्योरिटीज वो होती हैं जो कि सॉल्यूशन के अंदर डिसॉल्व नहीं होती हैं, तो उन्हें तो अलग करना बहुत आसान है। आप बस फिल्टर पेपर में से अपने सॉल्यूशन को फिल्टर आउट कर लो, तो जो इनसॉल्यूबल इम्प्योरिटीज हैं वो फिल्टर पेपर के अंदर ही रह जाएंगी और बाकी सारा सॉल्यूशन दूसरे बीकर के अंदर कलेक्ट हो जाएगा। ये वाला पॉइंट क्लियर हो गया आपको? जो आपके पास फाइव ग्राम सैंपल था ना, उसके अंदर आपने वाटर ऐड किया था, तो ऐसा करने से सॉल्यूशन बन गया था। अब सॉल्यूशन के अंदर दो तरह की इंप्योरिटीज हैं, एक तो है इनसॉल्यूबल इंप्योरिटीज जो कि डिसॉल्व नहीं होती, और दूसरी होती है सॉल्यूबल इंप्योरिटीज जो कि सॉल्यूशन के अंदर डिसॉल्व हो जाती हैं।
तो इन दोनों में से जो इनसॉल्यूबल इंप्योरिटीज हैं उन्हें अलग करना तो बहुत आसान है। आपने बस फिल्टर पेपर के यूज करके अपने सॉल्यूशन को फिल्टर कर लेना है। तो जो इनसॉल्यूबल इंप्योरिटीज हैं वो फिल्टर पेपर के अंदर ही रह जाएंगी और बाकी का जो सॉल्यूशन है वो फिल्टर पेपर में से पास होकर बीकर में कलेक्ट हो जाएगा। अब अगले स्टेप पे आते हैं। Evaporate the water from the solution to make it a saturated solution of copper sulphate. Filter करने के बाद अब आपके पास जो सॉल्यूशन है ना, आपने उसके अंदर इवेपोरेशन करनी है। जो उसके अंदर जो वाटर है ना, वाटर को इवेपोरेट करवाना है। ऐसा करने के लिए या तो आप उसे थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ दो या फिर उसकी स्लो हीटिंग करो, जिसकी वजह से वाटर उसमें से इवेपोरेट हो जाएगा और अब वो सैचुरेटेड सॉल्यूशन बन चुका होगा कॉपर सल्फेट का। जब एक्स्ट्रा वाटर को आप इवेपोरेट करवा दोगे ना, ऐसा करने से वो सॉल्यूशन सैचुरेटेड सॉल्यूशन बन जाएगा कॉपर सल्फेट का। अगले स्टेप पे आते हैं। Cover the solution with filter paper and leave it undisturbed to cool slowly for a day. देखो, आपने पिछले वाले स्टेप में जो एक्स्ट्रा वाटर था उसे इवेपोरेट करवा दिया था। ऐसा करने से अब हमारा जो सॉल्यूशन है वो एक सैचुरेटेड सॉल्यूशन बन चुका था। उसके बाद आपने कुछ नहीं करना, अपने सॉल्यूशन को फिल्टर पेपर से कवर कर देना है। फिल्टर पेपर से कवर करके बस ऐसे ही रख देना है। फिल्टर पेपर से कवर इसलिए करना है ताकि एयर में जो इम्प्योरिटीज प्रेजेंट है वो सॉल्यूशन के अंदर एंटर ना करें, और आपने उसे एज it is छोड़ देना है। Leave it undisturbed for a day. एक दिन के लिए, 24 आवर्स के लिए या उससे भी थोड़े से ज़्यादा टाइम के लिए आप उसे ऐसे ही छोड़ दो, वो अपने आप धीरे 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 ठंडा होता रहेगा। Decreasing temperature will decrease the solubility of the solution and it will lead to the formation of solid crystals of pure copper sulphate. जब आप उसे ठंडा होने के लिए ऐसे ही छोड़ दोगे ना, जब वो अपने आप ठंडा होगा, ठंडा होने की वजह से टेम्परेचर डिक्रीज हो रहा है, टेम्परेचर के डिक्रीज होने की वजह से सॉल्यूबिलिटी भी डिक्रीज होती है, और सॉल्यूबिलिटी के डिक्रीज होने की वजह से वो जो सॉल्यूशन आपने ऐसे ही छोड़ दिया है ना, उसमें से प्योर कॉपर सल्फेट के पार्टिकल्स सॉलिड क्रिस्टल्स बन के अलग हो जाएंगे। जब आप एक दिन के बाद वापस आके देखोगे ना, तो आप देखोगे कि सॉल्यूशन के अंदर ना आपको छोटे-छोटे क्रिस्टल्स नजर आ रहे हैं। क्रिस्टल्स का मतलब पार्टिकल्स कंबाइन होकर ना सॉलिडिफाई हो गए हैं। तो जब टेम्परेचर डिक्रीज होगा, ठंडा होने के लिए आप छोड़ दोगे, तो सॉल्यूबिलिटी भी डिक्रीज होती है, जिसकी वजह से जो प्योर कॉपर सल्फेट प्रेजेंट है ना, वो सॉलिड क्रिस्टल्स की फॉर्म के अंदर अलग हो जाएगा। तो इस तरह से हमने प्योर कॉपर सल्फेट को अलग कर लिया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है डिफाइन क्रिस्टलाइजेशन। अभी हमने क्रिस्टलाइजेशन की ही प्रोसेस को पूरा कैरी आउट किया था। अगर आपने सिर्फ डेफिनेशन लिखनी है ना तो दो डेफिनेशंस हैं। पहले फर्स्ट डेफिनेशन को डिस्कस करते हैं, फिर सेकंड को करेंगे। तो crystallization is a separation method. जो क्रिस्टलाइजेशन है ना वो एक तरह की सेपरेशन टेक्निक है in which a hot concentrated solution is allowed to cool slowly to obtain crystals of pure substance from it. जो क्रिस्टलाइजेशन है वो एक सेपरेशन मेथड है और इस मेथड के अंदर एक गर्म कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन को हम छोड़ देते हैं ताकि वो धीरे-धीरे ठंडा हो, और जब वो धीरे-धीरे ठंडा होता है तो ऑटोमेटिकली जो प्योर सब्सटेंस है ना वो सॉलिड क्रिस्टल्स की फॉर्म में सॉल्यूशन में से अलग हो जाता है। क्रिस्टलाइजेशन एक सेपरेशन टेक्निक है और इस टेक्निक के अंदर हम एक हॉट कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन को ऐसे ही छोड़ देते हैं ठंडा होने के लिए। जब वो धीरे-धीरे ठंडा होता है तो उसमें से प्योर सब्सटेंस के पार्टिकल्स क्रिस्टल्स की फॉर्म के अंदर ऑटोमेटिकली अलग हो जाते हैं। क्रिस्टलाइजेशन की सेकंड डेफिनेशन आप ऐसे लिख सकते हो, और ये वाली डेफिनेशन हमारी बुक के अंदर लिखी हुई है। It is a process of separation of pure solid in the form of crystals from its solution. Crystallization एक प्रोसेस ऑफ सेपरेशन है और इसे यूज करके हम प्योर सॉलिड को उसी के सॉल्यूशन में से अलग कर सकते हैं क्रिस्टल्स की फॉर्म में। क्रिस्टलाइजेशन एक प्रोसेस ऑफ सेपरेशन है और इसे यूज करके हम प्योर सॉलिड सब्सटेंस को उसी के सॉल्यूशन में से अलग कर सकते हैं in the form of crystals, crystals की फॉर्म के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, why crystallization technique is better than simple evaporation technique. तो क्वेश्चन में यह पूछा जा रहा है कि जो क्रिस्टलाइजेशन की टेक्निक है वो सिंपल इवेपोरेशन की टेक्निक से बेटर क्यों मानी जाती है। चलो उसके आंसर पे आते हैं। इसके ना दो रीजन है, तो पहले रीजन नंबर वन को डिस्कस करते हैं। Crystallization does not require high temperature. Crystallization की पूरी की पूरी प्रोसेस के अंदर हमें टेम्परेचर को बहुत ज़्यादा हाई नहीं करना पड़ता। हमें हीटिंग तो करनी पड़ती है इवेपोरेशन के लिए, क्रिस्टलाइजेशन की प्रोसेस के अंदर भी हीटिंग तो करनी पड़ती है, पर वो माइल्ड हीटिंग होती है, स्लो हीटिंग होती है। पूरी प्रोसेस के अंदर हमें हाई टेम्परेचर पर नहीं जाना पड़ता। Evaporation requires high temperature to boil the solvent. Evaporation की जो प्रोसेस है उसके अंदर हमें ज़्यादा हाई टेम्परेचर्स तक जाना पड़ता है क्योंकि हमें सॉल्वेंट को बॉयल करना पड़ता है, तभी रेट ऑफ इवेपोरेशन इंक्रीज होता है।
अब देखो, यहाँ पे क्रिस्टलाइजेशन में ज़्यादा हाई टेम्परेचर नहीं होता, इवेपोरेशन में ज़्यादा हाई टेम्परेचर होता है। अब इवेपोरेशन में क्योंकि ज़्यादा गर्म करना पड़ता होता है तो उसका नुकसान ये है, some solids decompose on heating. कुछ ऐसे सॉलिड सब्सटेंसेस होते हैं जो कि गर्म करने पे ना डीकम्पोज हो जाते हैं, मतलब डिफरेंट सब्सटेंसेस के अंदर कन्वर्ट हो जाते हैं। And some like sugar may get charred on heating to dryness. और कुछ जो सब्सटेंसेस है ना, जैसे कि शुगर, अगर आप इसको ज़्यादा गर्म करोगे ना, then they will get charred. इसका मतलब ये होता है कि वो ना ज़्यादा गर्म होने की वजह से एकदम ब्लैक कलर के हो जाते हैं और बर्न हो जाते हैं। हीटिंग टू ड्राइनेस का मतलब है इवेपोरेशन करके आपने सारा का सारा वाटर वहां से हटा दिया। तो हीटिंग टू ड्राइनेस करोगे ना, मतलब आप तब तक हीट करते रहोगे जब तक सारा का सारा वाटर इवेपोरेट नहीं हो जाता। तो लास्ट में जो शुगर बचेगा ना, वो भी जल के काला हो चुका होगा। शुगर में गेट चार्ड, चार्ड का मतलब है कि जल के पूरा काला हो चुका होता है। तो इवेपोरेशन के अंदर या तो सब सॉलिड सब्सटेंस डिकम्पोज हो सकता है या फिर वो पूरा जल के काला हो सकता है, क्योंकि इसके अंदर ज़्यादा हाई टेम्परेचर तक जाना पड़ता है। लेकिन क्रिस्टलाइजेशन के प्रोसेस के अंदर हमें ज़्यादा हाई टेम्परेचर तक नहीं जाना पड़ता, तो ये सारी पॉसिबिलिटीज हट जाती होती हैं उसमें से। और सेकंड पॉइंट है, crystallization removes both soluble and insoluble impurities. जो क्रिस्टलाइजेशन की प्रोसेस है ना, अगर हम उसे यूज करें तो दोनों तरह की ही इंप्योरिटीज रिमूव हो जाती हैं। देखो, सॉल्यूबल इंप्योरिटीज वो होती हैं जो कि सॉल्यूशन के अंदर डिसॉल्व हो जाती हैं, इनसॉल्यूबल इंप्योरिटीज वो होती हैं जो कि सॉल्यूशन में डिसॉल्व नहीं होती। जब हमने क्रिस्टलाइजेशन के प्रोसेस को अभी डिटेल में डिस्कस किया था तो उस प्रोसेस के अंदर पहले हमने इनसॉल्यूबल इंप्योरिटीज को अलग कर दिया था और लास्ट में जब क्रिस्टल्स बनते होते हैं ना, तो सॉल्यूबल इंप्योरिटीज सॉल्यूशन के अंदर ही रह जाती हैं और प्योर सब्सटेंस के क्रिस्टल्स बनते हैं। तो क्रिस्टलाइजेशन की प्रोसेस को अगर फॉलो किया जाए तो दोनों तरह की ही इंप्योरिटीज अलग हो जाती हैं, सॉल्यूबल और इनसॉल्यूबल दोनों तरह की ही इंप्योरिटीज अलग हो जाती हैं। लेकिन सिंपल इवेपोरेशन करेंगे ना तो दोनों तरह की इंप्योरिटीज अलग नहीं होती हैं, इसलिए भी crystallization is a better technique than evaporation. तो ये दो रीजंस हैं जिसकी वजह से क्रिस्टलाइजेशन वाली जो टेक्निक है ना, उसे ज़्यादा बेटर माना जाता है एज कंपेयर टू इवेपोरेशन या फिर फिल्ट्रेशन। शेर की तरह पूरी ताकत से तैयारी करनी है एग्जाम की।
See you in the next video. All the best.